आपके साथ मैं हूं कंचन और अज हमारे स्टूडियो में मौझूद हैं बिहार के एक ऐसे युवा कार्टूनिस्ट जिन्होंने अपने कार्टून के बल पर पूरे इंडिया में काफी लोग का दिल जीता है और यहां तक कि उनके कार्टून को रवीश कुमा जैसे जूर्नि बात कैसे हुई मोतिहारी से निकल कर पूरे इंडिया में इतने बड़े प्लाटफॉर्म पे आज आपको लोग जानते हैं तो कैसे हुई सफर की शुरूआत कि एक छोटे से जगह के रहने वाले मोतिहारी बहुत ही छोटा सा जगह है वहां से मेरे एजुकेशन 10-12 होने के लिए लीटे बाद बाद बाहर बैस्टर डिगरी लिए णिकले जरनलीजम में पत्रकारिसाय में मास्टर डिगरी पत्रकारिता इसे करी है वहां जाके में क्योंकि हम बच्पन में काथून बनाया करते थे में को नहीं पता था की और original कoba के लिरा थोह को नहीं देकर पीर प पेपर पेवर्क करना सुरू किया, सीनियर कार्टूनिस्टों को देखा, फॉलो किया, उसके बारे में जानकारी निकली, फिर धीर यह सफर जो है, यहां तक में को करीबन लगता है, पांच से छे साल हो गए हैं, तो यहां तक में को ले के आया, तो राकेश जी, जैसा कि हम ज आपे के इंजिनियरिंग करे, लेकिन मेरा मैथ में मन लगता नहीं था, तो यहां लुएध को बोला ऑगर आप चाहते हैं, स Cancer करपया हैं, क्योंनि चार साल के साल होता है, तो मैं भाझ के सायथ-ची सब्सक्त्राइबा तो ऐसा हुएध थो पापा ने बोला के जब इसको ल तो इतना जानते हैं, ट्विट करते हैं, रिट्विट करते हैं, तो अब क्या रिस्पॉन्स आपके बाबा का? तो अब पापा को भी लगता है कि साइद इसको बच्पन में अगर शिखा दिया होता, तो साइद हो सकता है कि आज इस जगा नहीं वहीं किरीगे। तो कार्टून में इतना ज़्यादा इंट्रेस्ट की मतलब क्या आपको खीचता है कार्टून अपनी तरफ क्या है उसमें ऐसा कुछ इसके लिए तो एक्जेक्ट में पस कुछ संटेंस तो नहीं पताएंगे लेगिन यह पता नहीं एक अंदर से ही निकलता है कि हां में को बस कार्टून देखके अंदर से खुशी सी होती है में को इवन कार्टून सब कोई बात भी करता है इवन कार्टूनिस सब की बात करता है जैसे काटून की बात करता तो में को लगता है मेरा नाम उससे जुड़ा हुआ है जब काटून की बात करता तो में को लगता है कि वो साथ मेरे काटून की बारे में ही बात कर रहे होंगे तो एक अंदर सी काटून को लेके में अंदर एक ऐसी खुसी जगती है, मतलब उसको जाहिर मतलब सब्दों में तो नहीं कर पाएंगे, पर हां में लिए वो एक पागलपन है, काटून जो है काटून की दुनिया जो है में लिए एक पागलपन है कि कार्टून में आप किन से इंस्पायर होते हैं तो कौन है आपका इंस्पिरेशन इस फील्ड में चुकि आएसे तो आरके लक्षमन जी हैं लेकिन उनके कार्टून जब हमने हो समाला उसके बाद में कुछ खास उनका हम नहीं देख पाएं उनके समय में उनके दौर में लेकिन जैसे कि में दो स्रिणियर कार्टूनिस्ट हैं जिनको हम अधिकतर फॉलो किये हैं और उने में गाइडलाइन दिया है एक अविशेख तीवारी जी है और चंद सेखर हाड़ा जी तो यह दोनों हमेशा अंसे मेरी अकसर बाते भी होती हैं तो कुछ ना कुछ अपके अलोशना पर यह जो है उनसे ही अमेशा कुछ ना कुछ न को मिलता है बाते हैं उनके वारे में तो राकेश जी फ्यूचर ब्लैंट्स क्या है अब क्या कुछ गर रहे हैं काटून के छेत्र में और आगे क्या प्लैंस है इस फिल्ड में अभी तो मेरा मतलब है कि जो गौवर्मेंट है उसके जो नकरात्मक चीजे हो रही है इस बीच में उसको लेके कार्टून बनाना है और कुछ नहीं है चुकि जो फैक्ट है उस पर काम करते हैं लोग को अच्छा लगता है साजा करते हैं अच्छी बात है लेकिन अभी हमने कुछ खास प्लानिंग नही जो इस फील्ड में आना चाहते हैं उनको आप कैसे मोटिवेट करेंगे इस फील्ड में आने के लिए इस फील्ड में आना है बहुत ही इंट्रेस्टिंग फील्ड है इसमें आ सकते हैं बस बकायदा इसमें है ना कि आपको पढ़ना बहुत जरूरी है किसी भी सब्जेक्ट में हो पॉलिटिकल हो सोसल हो या इतिहांस से भी रिलेटेड़ चीजे हैं तो आपको क्योंकि कुछी भी छित में काम करना है तो आपको पढ़ना पड़ेगा नहीं पढ़ पाएंगे तो लोग को मजा नहीं आपाएगा जो इस तरीके चाहेंगे कि हाँ लोग अगर आना चाह बैडमिंटन खेला है जो कि नेशनल खेला है और एक काटून बनाया है बस में को दो ही काम आते हैं बैडमिंटन नेशनल लेवल तक खेला तो उसे कंटिन्यू क्यों नहीं किया यह जैसा कि आप जान रहे हो आप बिहार की जो अपनी जो है एक तो सिर्वास्तों फैमली से ह करते हैं और भीहार आपने बिवल्प क्यांति पाप को यह मतलब ऑपने को बहुत कुछ बर्प करनेता इंद आगेश जी जितने भी कार्टुनिस्ट हैं अभी फिलाल, बिहार के नियाताओ पर काफी रादा फोकस करते тि और बिहार ने भी लाल पिशाद- Effi K polar के कार्टून पर काफी फोकस करते है और अभी तो जेल में है जहां तक यह तो जो चीजे हैं उन पर काटून बनाने में लोगों को मज़ा आता है क्योंकि उनकी बोलने का स्टाइल है काफी अलग है और उस पे लोग मज़ा मतलब कभी-कभी ऐसा भी होता है कि किसी और काटून पर भी उन अच्छे पस्टनाल्टी है और बहुत अच्छे फणी भी हैं बहुत फणी मूड पे हैं और उनके काटून अक्सर लोग बनाते हैं वो रियक्ट नहीं करते हैं इत्ते अच्छे उनकी उनका सुभाव इत्ता अच्छा है कि काटून पर कभी रियक्ट नहीं करा उन्होंने कि कोई ऐसे नेता जिनको अभी तक आपने कार्टून ना बनाय सो चाहते हैं कि बनाए कभी फ्यूचर में अभी तो नहीं लगबग हम्ने सभी नताओं को टुच किया हैं क्योंकि क्वेर बीच में कोまसा चाहते हैं सायर क्वारोव करना और छोड़ना नहीं किसी को नहीं छोड़ना क्योंकि जो है तो दिखाना है अपने को सरकार जिसकी है वह उसी चीज़ोंपर तो हम बात कर सकते नम्हें तो वह विपक्ष का काम करते हैं तो राकेश जी जाते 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 एक अंतिम सवाल की ऐसा कोई काम जो भी तक आपने कार्टून के छेतर में ना किया हो और करना चाहते हूं प्यूचर में अनि, काम तो किया ही है लेकिन ज्यादा, bueno, एडिटोरियल पर हरते हैं tv-전, मैंको लगता है कि ज्यादा काम करना है तो शोसल पर करना बहुत जड़ोरे हैं, ऑक काटून मेरे उसके भी फेमस हुए हैं, हमने बनाय हैं , लेकिन मिला मतलब है कि काम कर रहे हैं तो वे स्वास में कार पाएंगे.. और अपने को इतना ब्यस्थ सब्द्रदब्द हो चुकए ले था इस च्रिइककर्ण सोब्रों आपको हमारी कारी करम अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और जितना जादा से जादा हो से के शेयर करें और हमारे चैनल को लाइक अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर ले नमस्क्राइब झाल